हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुपम, आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में रसभरी कुरकुरी जलेबी बनाएँगे, जो बनाने में बहुत ही आसान है। आप इनको 30 मिनट के अंदर बना सकते हैं। चलिए बनाते हैं। दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी। अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कीजिए, जिससे आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए जलेबी बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले एक बाउल ले लेते हैं। अब हम 200 ग्राम के आसपास मैदा ले लेते हैं। अब दो छोटी चम्मच दही ले लेते हैं। दही थोड़ी खट्टी होनी चाहिए। अब एक छोटी चम्मच चीनी ले लेते हैं। अब हम सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छा सा बैटर तैयार कर लेते हैं। एक साथ में पानी नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा डालते जाना और फेंटते जाना है। ऐसा करने से मैदे में लम्स नहीं आएँगे। अच्छे से मैदे को फेंट लेना है। थोड़ी देर ऐसे ही फेंटते रहेंगे तो सारे लम्स ख़त्म हो जाएँगे। देखिए स्मूथ हो चुका है। अब हम इसको 10-15 मिनट के लिए ढक के रख देते हैं, जिससे अच्छे से सेट हो जाए और फूल जाए। तब तक हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। उसके लिए एक पैन ले लिया है। अब हम 300 ग्राम के आसपास चीनी ले लेते हैं और एक गिलास पानी डाल देते हैं। अब चलाते हुए अच्छे से चाशनी बना लेते हैं। अब हम इसी स्टेज पे दो इलायची डाल देते हैं तोड़ के। देखिए चीनी गल चुकी है। अब हम थोड़ा सा लेमन फ़ूड कलर डाल देते हैं, इजली मार्केट में मिल जाता है। आप इसके बगैर भी जलेबी बना सकते हैं। अब हम थोड़ा सा रोज़ वाटर डाल देते हैं, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है जलेबी में। हमारी चाशनी तैयार हो चुकी है, एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए ऐसी चिपचिपी एक तार की चाशनी होनी चाहिए। अब हम बंद कर देते हैं इंडक्शन और ढक के चाशनी रख देते हैं। अब हम अपना बैटर देख लेते हैं। देखिए काफ़ी फूल चुका है, बूंदें आ चुकी हैं। देखिए कितना स्मूथ हो चुका है। अब हम जलेबी फुलाने के लिए ईनो डाल देते हैं। इससे बहुत अच्छी जलेबी फूलती भी है और हमारे पेट के लिए भी फ़ायदा करता है ईनो। आधा ईनो का पैकेट डाल देते हैं, पूरा नहीं डालना है। अब हम अच्छे से फेंट लेते हैं।
ईनो डालने से देखिए कितना अच्छा फूल चुका है बैटर और कितना फ्लफ़ी हो चुका है। अब हम थोड़ा सा लेमन फ़ूड कलर डाल देते हैं। इससे जलेबी का कलर बहुत अच्छा आता है। आप इसके बगैर भी बना सकते हैं जलेबी। देखिए हमारा बैटर तैयार हो चुका है। अब हम जलेबी बनाने के लिए एक पाइपिंग बैग ले लिया है। अगर आपके पास पाइपिंग बैग नहीं है तो आप दूध की पन्नी या फिर तेल की पन्नी से भी बना सकते हैं। उससे भी जलेबी बहुत अच्छी बन जाती है या फिर नमक की पन्नी से भी बना सकते हैं। देखिए हमने सेट कर लिया है। अब हम पाइपिंग बैग में बैटर को भर लेते हैं। अब हम जलेबी बना बना लेते हैं। तेल हमने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम जलेबी बना लेते हैं। देखिए ऐसे गोल गोल जलेबी बना लेना है। देखिए कितनी अच्छी जलेबी फूल रही हैं। जलेबी बनाते समय टेम्परेचर हाई रखना है, जिससे जलेबी बहुत अच्छी फूलती है। अब हम उलट पलट के गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेते हैं इनको। देखिए कितनी सुंदर लग रही जलेबी। देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है। अब हम इनको निकाल लेते हैं और गरम गरम चाशनी में ही डालना है। दो तीन मिनट के लिए डाल देना है, जिससे चाशनी अच्छे से पी लें। ज़्यादा देर के लिए नहीं डालना है। देखिए ऐसे दबाते रहना है कलछी से। देखिए कितनी सुंदर जलेबी लग रही है। अब हम इनको निकाल लेते हैं। ऐसे ही सभी जलेबी निकाल लेते हैं। अब हम सेकेंड बैच की भी जलेबी बना लेते हैं।
देखिए कितनी अच्छी गोल गोल जलेबी बन रही है और कितनी अच्छी फूल रही हैं। आप लोग भी आसानी से घर पे बना सकते हैं। ये जलेबी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। अब हम उलट पलट के गोल्डन ब्राउन तक तल लेते हैं इनको। देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है। अब हम इनको निकाल लेते हैं और गरम गरम चाशनी में डाल देते हैं। गरम चाशनी में ही डालना है। अगर चाशनी ठंडी हो जाए तो उसको गरम कर लेना है, तभी जलेबी के अंदर रस जाएगा। ऐसे ही सभी जलेबी बना लेते हैं। देखिए कितनी अच्छी जलेबी बनके तैयार हो चुकी हैं। अब हम इनको दही के साथ सर्व कर देते हैं। आप ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल।